Welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ फ़िश और BRINJAL की करी। तो ये है रीठा फ़िश, इसे रीठा फ़िश बोलते हैं। और ये छोटे वाले लंबे लंबे बैंगन से ना बहुत बढ़िया बनता है। तो ये बैंगन नॉर्मली हमेशा नहीं मिलता है, ठंड के मौसम में मिलता है। तो मैंने ले लिया यहाँ पर फ्रेश रीठा फ़िश, उसको अच्छी तरह से धो के साफ़ करके मैंने नमक हल्दी लगा के छोड़ दिया है एटलीस्ट पाँच से दस मिनट तक। क्योंकि क्या है ना, इसका जो हल्दी का स्मेल जो है फ़िश में जाएगा तो फ़िश का जो स्मेल है ना वो नहीं रहेगा। तो यहाँ पर कढ़ाई पे हम डाल देते हैं तेल। यहाँ पर मैंने यूज़ किया है सरसों का तेल। तेल को होने देते हैं गरम। जैसे तेल गरम हो जाता है उसमें हम फ़िश को फ्राई कर लेंगे। तेल हो चुका है गरम, उसमें डाल देते हैं फ़िश और फ़िश को धीरे धीरे से फ्राई कर लेते हैं। ऐसा नहीं कि फ़िश को जल्दी जल्दी फ्राई कर ली, ऊपर से फ्राई हो चुका है अंदर से हुआ नहीं, ऐसा ना कीजिएगा। आराम से धीरे धीरे मीडियम टू लो फ्लेम में फ़िश को फ्राई कर लेंगे। देखिए फ़िश अभी मेरा गोल्डन ब्राउन हो चुका है दोनों तरफ से, तो इसको अभी उठा के रख देते हैं। और जो तेल बचा है ना उसी तेल में ही बाकी का सब्जी हम बनाएंगे। तो तेल अगर कम हो जाता है तो उसमें थोड़ा सा और तेल डाल देते हैं और उसी तेल को फिर से गर्म कर लेते हैं दोबारा। अब तेल में डालते हैं एक चम्मच, छोटा चम्मच, एक छोटा चम्मच हल्दी का और दो तीन दालचीनी और इसी के साथ दो तीन छोटी इलायची बीच में से तोड़ के मैंने दिया है। और साथ ही में देते हैं चार पांच तेज पत्ते और दो साबुत लाल मिर्च बीच में से तोड़ा हुआ। तो अभी ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह से थोड़ा सा भून लेंगे। और अभी इसमें डाल देते हैं बैंगन जो मैंने बीच में से चीर के चीर लिया है और उसको ना चार हिस्सों में, बहुत छोटा नहीं किया है, एकदम चार हिस्सों में उसे काट लिया है। अभी चला लेते हैं बैंगन को। बाकी के जो मसाले मैंने डाले हैं उसी के साथ इसको थोड़ा सा चला लेते हैं। अभी इसी तरह से इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे और अभी डालेंगे कुछ सूखे मसाले जैसे कि भुना हुआ ज़ीरा पाउडर टू टीस्पून, भुना हुआ धनिया पाउडर वो भी टू टीस्पून डालेंगे। और अभी सारे मसाले एक साथ मिला के अच्छी तरह से चला लेंगे ताकि ये मसाले बैंगन के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अभी डालेंगे थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, तो ये तीखा अपने हिसाब से डालिएगा। मैंने यहाँ पर दो टीस्पून डाला हुआ है, आपको जितना तीखा खाना है उसके हिसाब से डालिए। अभी डालते थोड़ा सा नमक। यहाँ पर पूरा नमक अभी नहीं डालेंगे, अल्टीमेटली लास्ट में, अंत में एकदम जब सब्जी पूरा बन जाएगा तभी पूरा नमक चेक करके हम लोग बाकी का नमक डाल देंगे। अभी डालते हैं थोड़ा सा पानी, क्योंकि सारे सूखे मसाले मैंने ऐड किया है और सूखे मसाले में थोड़ा सा पानी डालेंगे, नहीं तो ये जलने का चांसेस हैं। तो पानी डालने के बाद अभी मसाले जो मिक्स हो जा रहे हैं अभी बैंगन के साथ थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं मसाले के साथ। अभी डालते हैं हल्दी पाउडर।
और उसको भी अच्छी तरह से बैंगन के साथ चलाते हुए मिला लेते हैं और थोड़ा सा डाल देते हैं पानी और इसी के साथ देते हैं तीन चार कलियाँ लहसुन के जो हमने क्रश करके रखे थे। अब सारी चीज़ों को मिलाते हुए थोड़ा सा पानी डाल के थोड़ा सा कुक कर लेंगे। और अभी इसमें ऐड करते हैं थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर डालने के बाद थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर गरम मसाला पाउडर, ज़्यादा नहीं, हाफ़ टी स्पून ही डालिएगा और उसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अब सारे मसाले को चलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अभी फाइनली यहाँ पर ऐड कर देंगे फ़िश। जो मछली हम लोग पहले से फ्राई कर के रखे थे वही मछली को डालने के बाद थोड़ा सा डाल देंगे पानी और मछलियों के साथ भी इसको थोड़ा सा कुक कर लेते ताकि मछली का फ्लेवर जो है ना इसमें आ जाए। ज़्यादा देर नहीं, दो से तीन मिनट तक ही इसको इसी तरह से चलाते हुए कुक करेंगे मछली के साथ बैंगन को। अगर पानी सूख जाता है तो थोड़ा सा पानी देते हुए ही चलाते कुक करेंगे, क्योंकि अगर सूख जाएगा तो मसाले का जो फ्लेवर है ना वो चेंज हो जाएगा। तो थोड़ा सा पानी डालते रहिएगा आप और बैंगन के साथ मछली को अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। देखिए अभी ये हो चुका है तो अभी इसमें फाइनली हम डाल देंगे पानी, जो कि ग्रेवी के लिए होगा। जितना आपको ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से ही पानी डालिएगा। देखिए सब्जी का खुशबू से आपको पता चल जाएगा कि इसका कुकिंग हो चुका है और साथ-साथ पानी भी सूख जाएगा। तब इसमें आप डाल देंगे पानी, जितना आपको ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से ही पानी डालिए और पानी ना यहाँ पर गर्म डालिएगा ताकि इसका जो कुकिंग है ना वो स्लो या तो बंद ना हो जाए। अगर ठंडा पानी डालेंगे तो पूरा थम जाएगा, फिर से पानी गर्म होगा, फिर जाके इसका कुकिंग स्टार्ट होगा। तो पानी हमेशा गर्म ही डालिएगा। देखिए जैसे डाला वो पानी कुकिंग उसका कम नहीं हुआ है, उल्टा होते ही जा रहा है, बॉइलिंग भी चल रहा है। तो पानी थोड़ा कम हुआ था इसलिए हमने थोड़ा सा और पानी इसमें ऐड कर दिया है। हाँ, गर्म पानी ही ऐड किया है आ, क्योंकि ग्रेवी हमें थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए। ये जो BRINJAL फ़िश का जो ग्रेवी है ना, ये क्या है, सिर्फ रीठा फ़िश से ही बनता है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, ये कह सकते हैं कि रीठा फ़िश से ये वाला करी बहुत ही अच्छा लगता है। हाँ, दूसरा फ़िश से भी ये बन सकता है, जैसे कि रोहू फ़िश हो गया या तो कातला फ़िश हो गया या तो छोटे-छोटे मछली से भी ये बहुत अच्छा बनता है, बढ़िया बनता है। लेकिन हाँ, रीठा फ़िश से ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। तो आपके पास जो फ़िश अवेलेबल है आप वही से कीजिए। और आप लोग कहाँ से इस मेरे चैनल को देख रहे हैं हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा और आप लोगों के वहाँ कौन सा फ़िश अच्छा मिलता है हमें बताइएगा। तो इसका फुल बॉयल आने का इंतज़ार करते हैं। देखिए इसका फुल बॉयल आ चुका है, तो तैयार हो गया आज का हम लोग का BRINJAL का और फ़िश से एक करी। तो आज का रेसिपी है तैयार। तो आज का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा और नए फ्रेंड्स जो मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ लाइक एंड subscribe, ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नया एक रेसिपी ले।